समस्कार बिहार एक सोच में आपका स्वागत है अगर आप मनीश कश्यप के समर्थक हैं तो आपके लिए खुस खबरी है देखे तमिलाडू में मनीश कश्यप को मदुराई कोट में हाजिर किया गया था और कोई भी ऐसा अभी तक खबर सामने नहीं आया है और जहां तक बात सामने आ रही है वहां के वकील का कहना है कि मनीश कश्यप कोई इतना बड़ा गुनाह नहीं कर दिये हैं देखिए अब बताया जरा है कि जल्दी मनीश कश्यप को बिहार लाया जा सकता है यानि कि एक बार फिर से मनीश कश्यप के जितने भी चाहने वाले हैं जितने भी समर अथक हैं उन सबों के लिए कहीं ने कहीं यह खुश खबरी है क्योंकि हो सकता है जल्दी मनीश कस्यप फिल से बिहार यानि कि पटना लोट सकते हैं तो बड़ी खबर आपको दे रहे हैं देखिए इधर लागतार मनीश कस्यप के फोन यानि कि उस मोबाइल की तलासी हो रही ह अभी तक छान भीन हो रही है जिससे मनीश कस्यप बिडियो बनाया करते थे देखिए सांथी मनीश कस्यप के कई ऐसे सांथी हैं जिनको भी लगतार अब तलासी की जा रही है जैसे में मनीश कस्यप के पाटनर है मनी दिवेदी मनी दिवेदी को भी अभी तक तलासी की जा रही है कि आखिरकार कहां है मनी दिवेदी और कई ऐसे राज जानने में अभी भी बिहार पुलिस साथी यू यू आर्थिक अपराद इकाई की टीम लगी हुई है लेकिन फिलाल मनीश कस्यप तमिलाडू में है और वहां पर मनीश कस्यप के उपर जितने भी केस हैं उस पर अ मनीश कस्यप को मदुराइद कोट में पेशी भी किया गया था अब वहां के वकील का जो सामने बयान आ रहा है सोसल मीडिया के जरीए उनका कहना है कि मनीश कस्यप कोई इतना बड़ा गुना नहीं किये हैं मनीश कस्यप कोई बहुत बड़ा कांड नहीं कर दिये हैं बलकि वो तमाम चीज बोल रहा है कि इस मुदे को बड़ा बनाया जा रहा है और कहीं ने कहीं उसे फसाया भी जा रहा है यह हम नहीं बलकी वहां के वकील कह रहे हैं जो वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है अब आपको बता दे यह भी खबर सामने आ रही है यह सुत्रों क कहें जितने भी चाहने वाले हैं उन सबों के लिए जरूर राहत वाली खबर है और एक तरह की खुसकवरी भी है देखिए कई लोग कह रहे थे कि मनीज कस्यव अब सांत हो जाएंगे तमाम चीजों पर लेकर हो रही थी बात लेकिन आपको याद होगा जो मनीज कस्यव तम कोई खास परिसान है मनीज कस्यव अभी उतने ही तेवर में है और मनीज कस्यव जिस अंदाज के लिए जाने जाते थे आखिर मनीज कस्यव का अंदाज अभी भी वही है और मनीज कस्यव तमिलाडू में है हलांकि पुष्टाच हो रहा है क्या पूरा मामला है अभी तक बात हम बोले हैं यह वाइरल बीडियो हो रही है उसको लेकर हम बोल रहे हैं अधिकारी पुष्टी अभी तक कोई बातों पर नहीं हुई है इसलिए बिहार एक सोच इस बात की पुष्टी नहीं करती है कि मनीश कष्टप के साथ वहां कोट में क्या कुछ हुआ या फिर कैसा बयान सामने आया कोट ने किसे फटकार लगाया तमाम चीजे अभी तक सामने नहीं आई है केवल वीडियो बारल हो रहा है उसमें इस चीजों की जनकारी मिल रही है लगतार एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं आप यहार एक सोच पर बने रहे हैं बहुत बहुत धनेवार झाल